Hello dear student, Dau Shri Vasudev Chandrakar Kamdhenu विश्वविद्यालय दुर्ग के द्वारा विभिन्न डिप्लोमा कोर्सेज में प्रवेश हेतु ऑनलाइन जो पोर्टल है वो ओपन हो गए हैं। अगर cgkv के द्वारा संचालित विभिन्न जो आपका कॉलेजेस है जहां पर आप डिप्लोमा कोर्स करना चाहते हैं तो यहाँ के लिए ऑनलाइन एडमिशन की जो प्रोसेस प्रक्रिया है वो स्टार्ट कर दी गई है, उसके लिए नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में प्रोवाइड की गई है, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। सबसे पहले वीडियो स्क्रीन पर आप नोटिफिकेशन देख पा रहे होंगे जो कि जारी किया गया आपका दाऊ श्री वासुदेव चंद्राकर कामधेनु विश्वविद्यालय दुर्ग यानी कि cgkv के द्वारा। यहाँ पर अगर आप विभिन्न जो डिप्लोमा कोर्सेज हैं जैसे कि आपका diploma in animal husbandry हो गया, diploma in fisheries science हो गया, यहाँ पर प्रवेश लेना चाहते हैं और आपने व्यापम द्वारा आयोजित होने वाले पीएटी और पीवीपीटी का एग्ज़ाम दिया है तो उसी के बेस पर यहाँ पर जो मेरिट सूची जारी की जाएगी उसके अनुसार आपका जो प्रवेश है वो इन कोर्सेज में हो पाएगा। यहाँ पर अगर आप diploma in fisheries science करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो आपका कॉलेज है मत्स्यिकी पॉलिटेक्निक कॉलेज धमधा, वहाँ पे आपको प्रवेश लेना होगा। साथ ही अगर आप वेटनरी कोर्स में प्रवेश लेना चाहते हैं तो वेटनरी पॉलिटेक्निक्स के जो diploma in animal husbandry पाठ्यक्रम है यहाँ पर जगदलपुर, महासमुंद, राजनांदगांव एवं सूरजपुर के जो कॉलेजेस हैं वहाँ पर आप प्रवेश ले सकते हैं। ठीक है, इसके लिए आपको व्यापम द्वारा आयोजित जो पीवीपीटी का एग्जाम कंडक्ट हुआ था उसके मेरिट के बेस पर और क्लास ट्वेल्थ के बेस पर यहाँ पर आपका प्रवेश जो है वो होंगे। ठीक है, जो पूरी डिटेल है वो आप वीडियो स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। सबसे पहले यहाँ पर cgkv में जो डिप्लोमा कोर्सेज में प्रवेश के लिए जो एलिजिबिलिटी मांगी गई है वो कुछ इस प्रकार से है कि अगर आप diploma in animal husbandry करना चाहते हैं या diploma in fisheries science में कोर्स करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो कोर्स की अवधि है यानी कि दो वर्ष की यह कोर्स संचालित होंगे। साथ ही आपके लिए अनिवार्य विषय यानी कि कौन से स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर पाएंगे, तो अगर आपके ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री और जीव विज्ञान है तो ही यहाँ पर आप अप्लाई करेंगे। यहाँ पर एज लिमिट भी रखी गई है जो कि आपकी एज जो है वो इकतीस बारह दो हज़ार बाईस की स्थिति में सत्रह वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए और साथ ही बाईस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर जो S T, S C, O B C साथ ही फीमेल कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको 25 वर्ष की आयु तक छूट है। ठीक है, अगर आप S T, S C, O B C और फीमेल साथ ही विकलांग कोटा से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर जो अधिकतम आयु मांगी गई है वो 25 वर्ष है और जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनको केवल यहाँ पे 22 वर्ष मांगी गई है। 17 से 22 वर्ष के जो स्टूडेंट हैं वो ही अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, पूरी डिटेल यहाँ पर नोटिफिकेशन में देख पा रहे होंगे। ऑनलाइन जो पोर्टल है वो आपका 29 अगस्त 2022 से स्टार्ट हो गए हैं, जिसकी अंतिम तिथि 16 सितंबर 2022 है। आवेदन शुल्क की अगर बात करें तो पाँच सौ रुपये ओबीसी और जनरल के स्टूडेंट को लगेंगे, तीन सौ रुपये एस टी एस सी के स्टूडेंट को यहाँ पे पेड करना होगा। ठीक है, आगे की पूरी जो डिटेल है वो आपको इसमें बताई गई है, बने रहे पूरे वीडियो के साथ। और यहाँ पर सबसे पहले एक बार पुनः आपको बता दें कि जो ऑनलाइन पोर्टल है रजिस्ट्रेशन का वो 29 सितंबर 2022 प्रातः 11 बजे से प्रारंभ हो चुका है, जिसकी अंतिम तिथि 16 सितंबर 2000।
रखी गई है। साथ ही जो पंजीकृत जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया है उनकी सूची, यानी कि जितने भी कैंडिडेट ने फॉर्म अप्लाई किया है उनका जो लिस्ट है वो 18 सितंबर 2022 को जारी किए जाएंगे। और उसके बाद अगर आपके फॉर्म में कोई करेक्शन वगैरह करनी हो तो 18 सितंबर से 20 सितंबर के बीच जो है वो आप अपना ऑनलाइन जो फॉर्म फिल किए हैं उसमें करेक्शन कर पाएंगे। अब उसके बाद आपको क्या करना होगा कि जो आपका प्रिंट आउट निकला है उसके साथ अपने समस्त डॉक्यूमेंट को आपके जो भी नज़दीक में आपके जो डिस्ट्रिक्ट में वेटनरी या मत्स्यिकी या पॉलिटेक्निक कॉलेज होगा वहाँ पर स्वयं उपस्थित होकर आपको अपना जो पंजीयन है वो कराना होगा 21 सितंबर 2022 से 23 सितंबर 2022 तक, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप जो क्या रहेगा कि यहाँ पर पात्र अपात्र सूची का प्रकाशन किया जाएगा, यानी कि 25 सितंबर 2022 को जिन स्टूडेंट ने 21 सितंबर 2022 और 23 सितंबर 2022 के बीच अपना जो डॉक्यूमेंट है उसका वेरिफिकेशन करवाया था, जो भी पॉलिटेक्निक आपके नज़दीक में पड़ता है वहाँ पर, तो उनकी जो सूची है पात्र और अपात्र कैंडिडेट की वो 25 सितंबर 2022 को जारी किए जाएंगे। उसके बाद स्टार्ट होगा आपका काउंसलिंग का मेन पॉइंट। यहाँ पर छठवां पॉइंट आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर पीवीपीटी की मेरिट सूची के आधार पर, यानी कि जो कैंडिडेट ने पीवीपीटी का एग्ज़ाम दिया है उसके बेस पर और आपके काउंसलिंग के जो अगर आपने पात्र हुआ है तो उसके बेस पर यहाँ पर आपके जो जिस जो कॉलेज आपने चुना होगा वेटनरी या मत्स्यिकी पॉलिटेक्निक का, तो वहाँ पे सीट आवंटन की जो लिस्ट है वो 28 सितंबर 2022 को जारी की जाएगी, ठीक है। और उसके बाद आवंटित जो भी आपको सीट मिला है उसको फ्रीज या फ्लोट ऑप्शन का सेलेक्ट करने के लिए 28 सितंबर 2022 से 30 सितंबर 2022 तक आपको आ, आपके जो सीट है उसको रिज़र्व करना होगा, यानी कि फ्रीज मीन्स कि आपको वह सीट चाहिए कि नहीं, ठीक है। चाहिए तो आप फ्रीज करेंगे, ठीक है, अन्यथा आप फ्लोट ऑप्शन का सिलेक्शन करेंगे। उसके बाद है पॉलिटेक्निक अनुसार सीट सुरक्षित किए गए अभ्यर्थियों को सूची का ऑनलाइन प्रकाशन, यानी कि आपकी जो मेन लिस्ट होगी प्रवेश के लिए वो 3 अक्टूबर 2022 को जारी की जाएगी। वो भी किन स्टूडेंट का, जिन्होंने अपना जो सीट है वो 28 सितंबर से 30 सितंबर के बीच अपना जो सीट है वो फ्रीज या फ्लोट करवाया है, ठीक है, उनका यहाँ पे लिस्ट जारी होगा। उसके बाद वे अपने जो भी महाविद्यालय जहाँ पे आपने चुना है वहाँ पे प्रवेश ले सकेंगे। उसके बाद काउंसलिंग का सेकंड राउंड स्टार्ट होगा, जिसमें जो पूर्व में जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करवाया था, जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपने फिल किया था, पुनः एक और सूची जारी की जाएगी जो वेटिंग में थे उनका 7 अक्टूबर 2022 को। उसके बाद पॉलिटेक्निक अनुसार सीट आवंटन की सूची जो है वो 8 अक्टूबर 2022 को जारी की जाएगी, ठीक है। यानी कि जो महाविद्यालय जो कॉलेज आपको मिला है पॉलिटेक्निक कॉलेज, वो 8 अक्टूबर 2022 को जारी किए जाएंगे वेटिंग लिस्ट के जो स्टूडेंट थे, जो कैंडिडेट थे उनका, ठीक है। उसके बाद आपको अपना जो सीट है वो रिजर्व करना होगा, फ्रीज करना होगा, वो 8 अक्टूबर 2022 से 10 अक्टूबर 2022 तक आप कर पाएंगे। उसके बाद जिन स्टूडेंट ने अपना जो सीट है वो फ्रीज करवाया है उनकी जो लिस्ट है वो 13 अक्टूबर 2022।
को जारी की जाएंगे। उसके बाद आप जो है वो जो महाविद्यालय आपको कॉलेज मिला है उसमें आप प्रवेश ले सकेंगे, ठीक है। जो लिस्ट जारी की जाएगी, आपका जो कॉल लेटर रहेगा उसमें डिटेल रहेगा कि आपको कब से कब एडमिशन लेना होगा, ठीक है। काउंसलिंग का जो थर्ड राउंड स्टार्ट होगा वो 15 अक्टूबर 2022 को होगा। जो बचे हुए और कैंडिडेट थे उनका पुनः जो लिस्ट है वो जारी की जाएगी। प्रोविजनल सीट एवं पॉलिटेक्निक आवंटित जो है वो 15 अक्टूबर 2022 को जारी किए जाएंगे। उसके बाद आपको अपना जो सीट है वो 16 अक्टूबर से 17 अक्टूबर के बीच तक का आपका फ्रीज करवाना होगा। आपकी लॉगिन आईडी पासवर्ड से आपका जो अलॉटमेंट है वो दे दिया जाएगा। उसके बाद अगला जो है वो आपका पॉइंट है कि अगर आप सीट परिवर्तित करना चाहते हैं, चाहे आपने पूर्व में एडमिशन लिया हो या अभी बाद में जो सेकंड राउंड या थर्ड राउंड में एडमिशन हुआ हो, तो यहाँ पर आप जो है अपना सीट कन्वर्सेशन कर सकते हैं, यानी कि सीटों का परिवर्तन कर सकते हैं, ठीक है, जिसकी डेट 19 अक्टूबर 2022 रखी गई है। इसकी विस्तृत जानकारी बाद में और फिर से जारी की जाएगी। और सीट जो परिवर्तन होगा वो ऑफलाइन मोड से होगा, तो 21 अक्टूबर 2022 को होगा। साथ ही जो सीट परिवर्तन का स्थल है जहां पर पहुंच करके आपको अपना सीट परिवर्तन करवाना होगा वो है आपका वेटनरी पॉलिटेक्निक बोरी राजनांदगांव, जो कि खैरागढ़ रोड पर स्थित है। वहां पर ही आप आवेदन कर पाएंगे अपना सीट परिवर्तन के लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो सीट परिवर्तन का समय होगा वो प्रातः साढ़े दस से एक बजे तक होगा। उपस्थिति आपको वहाँ पे दर्ज करानी होगी। फिर डेढ़ बजे से सीट आवंटन की प्रक्रिया जो है वो स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। बची हुई सीट के लिए ऑफलाइन मोड से यहाँ पे एडमिशन दिए जाएंगे। तो यहाँ पर 21 तारीख को है वो ऑफलाइन मोड से आपका सीट कन्वर्सेशन होगा, ठीक है। कहाँ पर होगा? वेटनरी पॉलिटेक्निक्स बोरी राजनांदगांव, जो कि खैरागढ़ रोड पर स्थित है, ठीक है। टाइमिंग जो रहेगी वो साढ़े दस से एक बजे तक होगी और डेढ़ बजे से आपका जो सीट अलॉटमेंट है वो दे दिया जाएगा। उसके पश्चात आगे की जो प्रोसेस है एडमिशन की वो चलती रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से पॉलिटेक्निक जो cgkv द्वारा आयोजित पॉलिटेक्निक कोर्सेज है वहाँ पर प्रवेश के लिए यह जो जानकारी है। अगर इन्फॉर्मेशन में आपको कोई डाउट हो, कन्फ्यूज़न हो या कहीं पे कोई दिक्कत हो तो आप बिल्कुल कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। साथ ही नए हैं हमारे चैनल में, पहली बार आए हैं तो इस तरह से और नई नई नोटिफिकेशन जानकारियों के लिए हमारा जो चैनल है आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लेवे। यहाँ पर जो डिटेल्स है वो काफ़ी ज़्यादा है, हो सकता है कि आपको समझ ना आया होगा तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं।